जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज पूज्य गुरुदेव जी के कुछ उपाय मैं लेकर आई हूँ, तो ध्यान से सुनिए और इससे सबको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा, क्योंकि ये उपाय ही ऐसे हैं। गुरुदेव जी तो कहते हैं कि एक बार प्रैक्टिकल करके ज़रूर देखना चाहिए, तभी पता चलता है कि उपाय में कितनी शक्ति है। तो नवरात्रों के ये शुभ दिन चल रहे हैं, तो सभी लोग जो है व्रत भी ना कर सकें तो पूजा माता रानी की अवश्य करें। और कुछ उपाय मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहला उपाय है, अगर किसी पति पत्नी में ना बनती हो, लड़ाई झगड़ा रहता हो किसी कारणवश, या अनबन रहती हो, तलाक तक की भी नौबत आ गई हो, तो ये उपाय एक बार ज़रूर करके देखें। आप जो है नवरात्रि के दिन में मक्खन ले लें थोड़ा सा, और जितने नवरात्रे बीत गए हैं एक या दो, उन्हें छोड़कर बाकी के दिनों में आप मक्खन ले लें और प्रतिदिन थोड़ा सा मक्खन, ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा भी मक्खन आप माता रानी के भोग में चढ़ा देंगे, माता रानी का भोग लगा देंगे, तो आप देखेंगे कि धीरे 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 पति पत्नी में जो है प्रेम बढ़ने लगेगा और क्लेश समाप्त हो जाएंगे। तो बहुत ही अचूक उपाय गुरुदेव जी बताते हैं, एक बार करके ज़रूर देखना। और इस बार गुरुदेव जी ने बताया है, माता रानी जो है इस बार घोड़े पर सवार होकर आई है। तो मा, माता रानी हर साल अलग अलग रूपों में जो है आती है, तो घोड़े पर सवार होकर आई है। इसका मतलब ये है कि हमारे घर में यानी कि सब सब जगह धन धान्य की वृद्धि होगी। अगर हम कुछ भी कार्य करेंगे, अगर हम मिट्टी की भी दुकान खोल लेंगे तो उस वो भी धन की वर्षा करेगी। तो इसके लिए भगवान की और माता रानी की, दुर्गा माता की पूजा आपको करते रहना है नवरात्रि में, और माता पर विश्वास करते हुए जो उपाय बताए हैं वो सारे कर लेने हैं। तो इसके लिए क्या करना है, अगर आपके घर में रोग हो, बीमारी ऐसी लग गई हो कि बीमारी जाने का नाम ही ना ले रही हो, तो एक लोटा जल ले लें और जिस व्यक्ति को बीमारी है वो एक लोटा जल ले ले, और अगर वो नहीं ले सकता तो परिवार का कोई भी सदस्य ले सकता है। और उसके सिराने पर, उस बीमार व्यक्ति के, रोगी व्यक्ति के सिराने पर एक रात के लिए रख दें नवरात्रि के दिनों में, और अगले दिन उस जल को लेकर सारे अपने घर में फैल घूम जाए और उसके बाद आसपास कोई नीम का पेड़ हो तो उस जल को वहाँ पर चढ़ा दे अपनी मनोकामना कहते हुए, तो जो भी रोग दोष संकट कुछ भी होगा सब कट जाएगा। तो गुरुदेव जी ने बताया इन दो नौ दिनों में माता जो है, माता दुर्गा अपनी योगनी सोगनी योगनी और जितनी भी शक्तियां हैं इनके साथ में नीम के वृक्ष पर विराजमान रहती है, नीम के वृक्ष के नीचे विराजमान रहती है। तो माता रानी का वास होता है नीम पर, तो इसलिए साउथ में जो है वहाँ पर मूर्ति की स्थापना नहीं होती है दुर्गा माता की नवरात्रि के दिनों में, वहाँ पर नीम के वृक्ष को ही बिल्कुल देवी की तरह वहाँ पर श्रृंगार किया जाता है, मंगलसूत्र पहनाया जाता है और नीम के वृक्ष की ही पूजा होती है। तो इसलिए हमें ये उपाय करके भी ज़रूर देख लेना चाहिए, जो कि आपके संकट बहुत दिन से नहीं कट रहे हैं वो भी कट जाएंगे। और अगला उपाय उन्होंने बताया है कि अगर किसी का व्यापार ना चल रहा हो तो एक बार ज़रूर करके देख ले प्रैक्टिकल। उसके लिए क्या करना है, अगर अब हम कोई नई दुकान खोलने जा रहे हैं, कुछ व्यापार करने जा रहे हैं, तो उसके लिए जब हम कोई दुकान खोलें या कोई व्यापार करें, उस जगह पर हमें सात दिन पहले जो है आम के पत्ते बांध देने चाहिए। तो आम के पत्तों का इतना प्रभाव होता है, अगर कहीं से या कहीं से या तुम खुद बना सको तो आम के पत्ते की भस्म बना ले। एक जो सूखे पत्ते ज़मीन पर गिर जाएं, गुरुजी ने कहा है उनकी ही बनानी है, तोड़कर नहीं बनानी है। उसकी भस्म बनाने सूखे पत्तों की, और उसे पहले शिवलिंग पर चढ़ा दें, उसका तिलक करें, फिर उस भस्म को लेकर बाकी की भस्म का अपनी दुकान के बाहर जिस दिन मुहूर्त है उस दिन उससे तिलक कर दें। तो फिर आप कोई भी पूजा पाठ करवाएं ना करवाएं, हवन करवाएं ना करवाएं, तो आपकी दुकान चलेगी ही चलेगी। तो बहुत ही अचूक और सटीक उपाय गुरुजी ने व्यापार का भी बताया है। तो इस उन्होंने ऐसे कई उपाय बताए हैं जिससे हमें धन लाभ और सभी तरह की जो भी मनोकामनाएं हमारी जो बहुत दिनों से हमारी पूरी नहीं हो रही थी वो सब हमारी पूरी होंगी और नौकरी भी लगेगी। अगर आप कोई भी मनोकामना को लेकर इस नवरात्रि में माता रानी के पूजन करते हैं और भक्ति भावना से करते हैं तो निश्चित ही मनोकामना आपकी ज़रूर पूरी होगी। तो जो भी उपाय गुरुदेव जी बताते हैं उन्हें एक बार प्रैक्टिकल करके ज़रूर देख लेना चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि उपायों में कितनी शक्ति है। तो इस अभी मैंने ये थोड़े से उपाय बताए हैं और इन्हें ज़रूर करके देखना। जय माता की।